जब से कोरोना वाइरस महामारी की सुरुवात हुई है लोग बचाव के लिए तमाम एहतियाद भरतना शुरू कर चुके हैं लेकिन ये वाइरस गाहे बगाहे लोगों की तयारी और एहतियादों को अंगूठा दिखा देता है कोरोना से बचने के उपायों के मामले में आम लोग अधर में लटके हुए हैं कोरोना वाइरस को लेकर जो नया खुलासा हुआ है उसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे बताया जा रहा है कि अगर कोरोना पॉजिटिव मरीज N95 मास्क का इस्तमाल कर रहे हैं तो वो दूसरों की जिंदगी खत्रे में डाल रहे हैं क्यूंकि N95 मास्क में लगे वाइरस के वातावरन में फैलने का खत्रा रहता है इसलिए केंदर ने सभी राजियों और केंदर शाशित प्रदेशों को पत्र लिख कर लोगों के वाइल्ड रेस्पिरेटर्स लगे N95 मास्क पहनने पर रोक लगाने की बात कही है लेटर में कहा गया है कि इससे वाइरस का फैलना नहीं रुखता इसलिए केंदर ने सभी राजियों और केंदर शाशित प्रदेशों को पत्र लिख कर लोगों के वाइल्ड रेस्पिरेटर्स लगे N95 मास्क पहनने पर रोक की बात कही है लेटर में कहा गया है कि इससे वाइरस का फैलना नहीं रुखता और ये COVID-19 महामारी को रोकने के लिए उठाये गए कदमों के उलट है स्वास्त मंत्राले के स्वास्त सिवा महानिदेशक का साफ तोर पर कहना है कि अपने चेहरे को ढखने के लिए बहतर यही है कि घरों में बने कपड़े के मास्क का इस्तमाल किया जाए इन होममेड मास्क को इस्तमाल के बाद प्रति दिन धोने की भी ज़रुरत है आप सभी से अपील है कि सरकार की हर गाइडलाइन का पालन करें और सुरक्षित रहें चेकाचक एक्सप्रेस के लिए शिवेंदर की रिपोर्ट